Bihar में वायरल बुखार का कहर लगातार जारी है। पिछले 24 घंटे में NMCH में तीन बच्चों ने वायरल बुखार से दम तोड़ दिया। अभी भी NMCH में वायरल बुखार के उनसठ बच्चे भर्ती हैं। नालंदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल के शिशु रोग विभाग में पिछले 24 घंटे के भीतर वायरल बुखार से पीड़ित आठ बच्चों को भर्ती किया गया। इनमें तीन बच्चों की मौत इलाज के दौरान हो गई। हालांकि मंगलवार को आउटडोर से केवल एक मरीज को भर्ती किया गया है। जिन बच्चों की मौत हुई है उनमें बेऊर अखाड़ा के एक साल के बच्चे को परिजनों ने 12 सितंबर को भर्ती कराया था। उसकी मौत मंगलवार की सुबह हुई। वहीं वैशाली जिले के सराय का ढाई माह का बच्चे की मौत इलाज के दौरान सोमवार की रात को हुई। उसे 13 सितंबर को भर्ती कराया गया था। वहीं 13 सितंबर की रात में ही खगड़िया के तीन माह के बच्चे की मौत भी इलाज के दौरान हो गई। उसे 10 सितंबर को भर्ती कराया गया था। वहीं एक बच्चा लामा भी है। इस माह अस्पताल के शिशु रोग विभाग में अब तक वायरल निमोनिया से पीड़ित छह बच्चों की मौत हो चुकी है। अधीक्षक सह विभागाध्यक्ष डॉक्टर विनोद कुमार सिंह ने बताया कि चौरासी बेड वाले शिशु रोग विभाग में उनसठ बच्चे भर्ती हैं, जबकि नीकू व पीकू के सभी बेड वायरल पीड़ित बच्चों से भरे हुए हैं। उन्होंने बताया कि अस्पताल में वायरल रोग से संबंधित सभी तरह की मशीन, उपकरण एवं दवाएं उपलब्ध हैं। अधिकतर परिजन बच्चों की स्थिति गंभीर होने के बाद अस्पताल लेकर आते हैं। ऐसी स्थिति में उन्हें बचाना मुश्किल हो जाता है। यदि परिजन बच्चों में बीमारी का लक्षण मिलते ही अस्पताल में भर्ती कराते हैं तो उसका समय से इलाज शुरू कर जान बचाई जा सकती है।